क्या होगा यदि आप समुदर में 33 समय एक बड़े से जहाज से टकरा जाते हैं 37 से 55 किलोमेटर परती घंटे की आप स्पीड से चलने वाला जहाज की बोव से टकराना बहुत दर्दनाक होता है क्योंकि आप हाई स्पीड पर एक मैसिब मेटल की वस्तु से टकराते हैं लेकिन इसका भी चांस है कि जहाज का बोव और हल पूरी तरह ब्रांकल से कभर हो जो कि किसी भी रेजर जितनी सार्फ होती है जिससे आपकी बोडी को काफी नुकसाम पहुचा सकती है और यदि हल की हाली में सभाई के कारण कोई भी ब्रांकल्स नहों तो आप वहां से अश्टर्न की और बढ़ जाओगे जहां सीब की प्रोपेलर लगातार पानी की एक बड़ी मातरा को कंटिनुवसली फोर्स करती है जो अपने सामने लो वाटर प्रेसर जोन और अपने ठीक पीछे हाई वाटर प्रेसर जोन किरियेट करती है यदि आप हलके किनारे फिसलने लगते हैं तो आप बड़ी से प्रोपेलर जो 100 से अधिक आप्यम की स्पीड से हेवी फोर्स के साथ रोटेट करती है उसके अंदर चले जाओगे उसके बाद आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि आपका क्या होगा